हेलो व्यूअर्स, तो आज सीखने वाले हैं इकोनॉमिक्स बुक का चैप्टर market equilibrium के बारे में। ये बहुत ही आसान सा क्वेश्चन है और बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एग्जाम में बहुत ही ज़्यादा पूछा जाता है market equilibrium के रिलेटेड क्वेश्चन। यहाँ पे देख सकते हैं आपको दिया हुआ है calculate the equilibrium price and quantity from the following demand and supply function. यहाँ पे डिमांड दिया हुआ है, Qd को डिमांड दिया हुआ है, यहाँ पे क्यू एस सप्लाई दिया हुआ है। Qd equal to one nine five minus eight P दिया हुआ है, Q S equal to minus five plus twelve P given है। तो यहाँ पे कभी कभी Qd के प्लेस पे आपको डी भी दे देगा, कैपिटल डी डिमांड है, और क्यू एस के सट्टा पे क्या दे देगा, यस दे देगा, ठीक है। तो इसको बोलते हैं डिमांड, इसको बोलते हैं सप्लाई। आपको क्वेश्चन किसी तरह का भी आए, यहाँ पे पी दिया होगा, पी के प्लेस पे कभी ए बी सी डी देता है, डरना नहीं है। Qd के प्लेस पे डी देगा, क्यू एस के प्लेस पे कभी कभी यस भी देता है, ठीक है। तो डरना बिल्कुल नहीं है, आसान से हम लोग कर सकेंगे। किसी तरह का भी क्वेश्चन आए equilibrium price से हम लोग निकाल लेंगे demand and supply function का। यहाँ पे देख सकते हैं, सिर्फ हमको क्वेश्चन में आना चाहिए calculate the equilibrium price and quantity, बस इतना है, आप लोग मज़े से निकाल सकते हैं। तो यहाँ पे सॉल्यूशन कर रहे हैं, सॉल्यूशन करने के लिए हम लोग क्या करते हैं, यहाँ पे हेयर गिवन लिख लेते हैं। सो जो क्वेश्चन में गिवन है पहले वही लिख लेंगे। Qd दिया हुआ है, जो क्वेश्चन में गिवन है वो यहाँ पे one nine five minus eight P लिख लेंगे। इसको बोलते हैं डिमांड फंक्शन, इसको बोलते हैं सप्लाई फंक्शन। ये minus five plus twelve P है। इतना करने के बाद हम लोग को पता होना चाहिए market equilibrium का फॉर्मूला क्या होता है, ठीक है। तो market equilibrium में आपको क्या लिखना होगा यहाँ पे, फॉर market equilibrium, ठीक है। आपको फॉर market equilibrium का फॉर्मूला जो है आपको याद रहना चाहिए, Qd equal to Q S होता है, हमेशा होता है, आपको ये याद रखना है। आप यहाँ पे डी इक्वल टू एस भी लिख सकते हैं, आपका मन है। तो यहाँ पे डी दिया होगा तो डी, यहाँ पे यस है तो डी इक्वल टू एस लिखेंगे, यहाँ Q D Q S है तो Q D equal to Q S लिखेंगे। इस तरह एग्जाम में इतना करने के बाद हम लोग क्या करेंगे, ये वैल्यू पुट कर देंगे। यहाँ पे Qd का वैल्यू कितना है, one nine five minus eight P है, ये वैल्यू हमने रखा, is equal to Q S का जो वैल्यू है minus five plus twelve P, इस तरह से कर लेंगे। और पी को पी को एक प्लेस पे रखेंगे, नंबर को एक प्लेस पे रखेंगे, तो one nine five minus five इधर आएगा तो प्लस फाइव हो जाएगा, इधर ट्वेल्व पी है माइनस एट पी उधर जाएगा तो प्लस एट पी हो जाएगा। हमने कि मैंने क्या बोला, नंबर को एक प्लेस पे रखना है और पी को एक प्लेस पे रखना है, ठीक है, लेटर को एक प्लेस पे रखना है, ठीक है, अल्फ़ाबेट को। इसको इसको जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा, टू हंड्रेड हो जाएगा। और लिख देते हैं यहाँ पे is equal to इसको इसको जोड़ेंगे तो कितना आ जाएगा, ट्वेंटी पी हो जाएगा। सो यहाँ से हम लोग क्या करेंगे, टू हंड्रेड बाई ट्वेंटी कर देंगे तो हमारा पी का जो वैल्यू आ जाएगा, इस तरह से हमारा पी का वैल्यू आ जाएगा। तो इसको काट देंगे तो हमारा आ जाएगा टेन आ जाएगा। सो हमारा जो पी का वैल्यू है वो कितना आ गया, टेन आ चुका है, ठीक है। इतना करने के बाद हम लोग क्या करेंगे, अब देखिए अब इसको इस Qd निकालना है, QS निकालना है, तो P तो हमारा आ चुका है, तो इसको इक्वेशन मान लेते हैं, यहाँ पे इक्वेशन वन मान लेते हैं इसको, ठीक है, इसको इक्वेशन टू मान लेते हैं। तो इक्वेशन वन एंड टू तो हम लोग मान चुके हैं। इतना करने के बाद अब देखिए पुटिंग द वैल्यू ऑफ, यहाँ पे क्या लिखेंगे इतना सॉल्व करने के बाद, putting the value of the value of P in equation one, one में रखेंगे P का वैल्यू। P हमारा दस आया था, P जो आया था हमारा टेन आया था, यहाँ पे देख सकते हैं आप लोग हमारा जो P आया हुआ है यहाँ से टेन आया हुआ है, ठीक है। तो ये टेन का वैल्यू हम लोग इक्वेशन वन में पुट करने वाले हैं, बस इतना ही करेंगे। तो जो हमारा इक्वेशन वन है यही है, Qd is equal to one nine five minus eight P है, ठीक है। तो one nine five one nine five हो गया, माइनस का माइनस हो गया, एट इंटू पी का वैल्यू हमारा टेन है तो यहाँ पे टेन लिख लेंगे। उसी तरह से वन नाइन फाइव माइनस इसको करेंगे तो एट इंटू टेन हमारा एट्टी हो जाएगा, और इसमें से इसको घटाएंगे तो हमारा कितना आ जाएगा, वन वन फाइव हमारा आ जाएगा डिमांड, ठीक है। सो हमारा यही आंसर हो गया, ठीक है। Qd का आंसर क्या हो गया हमारा, वन वन फाइव, ये हमारा आंसर हो गया Qd के लिए। अब हमारा QS भी निकालना है, तो इक्वेशन टू में, ये जो इक्वेशन टू है इसमें हम लोग P का वैल्यू रख देंगे। सो अब क्या लिखेंगे यहाँ पे, अब लिखेंगे now putting the value of the value of P in equation two, ठीक है, टू में हम लोग रखेंगे। सो टू का इक्वेशन जो है हमारा यही है, Q S equal to minus five plus twelve P, वही लिख लेंगे यहाँ पे, यहाँ पे वही लिख लेंगे हम लोग आसानी से, ठीक है। Q S is equal to minus five plus twelve P, यही हमारा इक्वेशन था। वैल्यू रखेंगे minus five plus twelve P का वैल्यू कितना था हमारा आया हुआ, टेन आया हुआ था ना, निकाले हुए थे पी का वैल्यू टेन, वही रख दिया मैंने। So minus five plus twelve into ten कितना हो जाएगा, वन ट्वेंटी हो जाएगा। यहाँ पे और minus five plus twelve P है, तो हमारा वन ट्वेंटी हो गया। यहाँ से कितना आ गया हमारा वन फिफ्टीन आ गया। तो यहाँ पे देख सकते हैं वन फिफ्टीन क्यू एस का भी वन फिफ्टीन है, Qd का भी वन फिफ्टीन है, ठीक है। तो हम लोग को एक निकालना होता है, Qd या क्यू एस निकाल लेंगे तो Qd या क्यू एस में से एक निकाल लेंगे तो चल जाएगा। हम लोग दोनों निकाल लिए तो बेस्ट हो गया, अच्छा हो गया, ठीक है। सो यहाँ से क्या प्रूफ हो जाता है, Qd equal to Q S है, दोनों का आंसर मिल गया, इसलिए हमारा आंसर भी मिल गया is equal to one one five लिख के इस तरह से आंसर लिख देंगे तो आपका फुल मार्क्स आ जाएगा, ठीक है। अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कमेंट सब्सक्राइब करना हमारे चैनल को, ठीक है। और एक बात बता दूं, मैंने क्या बोला, ये और ये Qd और क्यू एस से एक ही निकाल लोगे तभी भी आपका कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, आपको फुल मार्क्स दे दिया जाएगा। सिर्फ लिखना होगा लास्ट में क्या लिखना होगा, Qd equal to Q S equal to answer लिख कर लिख देना, फुल मार्क्स मिल जाएगा। नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करो, कमेंट करो, बेल आइकन को दबा लो कि नेक्स्ट वीडियो के लिए आपको नोटिफिकेशन आएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के, चलता हूँ।